हेलो बच्चों, इस टॉपिक में हम रोलिंग एंड स्लाइडिंग सीखेंगे। तो रोलिंग मतलब क्या? तो देखो एग्जाम्पल देखते हैं। ये बॉय ये बॉल ऊपर से नीचे डाल रहा है, वो बॉल गोल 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 घूम के नीचे आएगा तो उसको हम रोलिंग कहेंगे। ये बॉल ये बॉय डालेगा तो वो गोल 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 घूम के नीचे जाएगा तो उसको रोलिंग कहते हैं। तो समझ में आया रोलिंग मतलब क्या? जो कोई चीज़ गोल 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 घूम के आगे जाती है उसको रोलिंग कहते हैं। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। ये गर्ल है, गर्ल क्या कर रही है? तो गर्ल ये बॉक्स को ऊपर से नीचे डाल रही है। ये बॉक्स ऊपर से नीचे गोल गोल नहीं घूमेगा क्योंकि ये बॉक्स है। बॉक्स स्लाइड होगा। स्लाइड मतलब खिसकना, तो इसको क्या कहते हैं? स्लाइडिंग, है ना? समझ में आया? यस। चलो उसकी एक्सरसाइज देखते हैं। Tick right the object that will roll. यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, उसमें से जो चीज़ रोल होती है उसके ऊपर टिक राइट करना है। तो ये पेंसिल, ये पेंसिल रोल होगी? यस, ये पेंसिल रोल होगी, गोल गोल घूमेगी, इसलिए हम इसको टिक राइट करेंगे। फिर ये क्या है? ये बॉल है, बॉल भी रोल होगा, इसके लिए इसके ऊपर टिक करेंगे। ये बटर है, ये बटर रोल होगा कि स्लाइड? तो ये स्लाइड होगा, इसके लिए इसके ऊपर हम टिक नहीं करेंगे। और ये ऑनियन है, ऑनियन खाते हो ना सब? ऑनियन यानी ऑनियन रोल करेंगी या स्लाइड करेंगी, है ना? तो इसके लिए इसके ऊपर हम टिक राइट करेंगे। अभी लास्ट टॉपिक देखते हैं। Tick right the object that will slide. यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट दिए हैं उसमें से जो स्लाइड करेगा उसके ऊपर टिक राइट करना है। तो देखते हैं ये क्या है। ककम्बर। ककुम्बर मतलब काकड़ी। ये रोल क, ये स्लाइड करेगी? नो। क्यों? क्योंकि ये रोल करेंगी, है ना। फिर क्या है? फिर ये टोमेटो है। टोमेटो रोल करेगा कि स्लाइड? तो टोमेटो रोल करेगा, स्लाइड नहीं करेगा। फिर ये क्या है? ये सूटकेस है। ये रोल करेगी या स्लाइड? तो ये रोल करेंगी। इसके लिए नो, ये क्या करेगी? रोल करेगी या स्लाइड? तो ये स्लाइड करेंगी। इसके लिए हम इसके ऊपर टिक राइट करेंगे। एंड लास्ट पावर बैटरी है। ये रोल करेगी के स्लाइड? ये रोल करेगी। इसके लिए हम इसके ऊपर टिक नहीं करेंगे। तो बच्चों समझ में आया रोलिंग एंड स्लाइडिंग? यस। जो चीज़ गोल गोल घूम के खिसकती है उसको रोलिंग कहते हैं, और जो चीज़ डायरेक्ट खिसकती है, रोल नहीं करती है, उसको हम स्लाइडिंग कहेंगे। Very good.